हेलो एवरीबॉडी, जब हम SSC JE क्वालिफाई कर लेते हैं, SSC JE के ही दोनों डिपार्टमेंट है, आप सभी को पता है कि SSC JE से क्वालिफाई होने के बाद आप CPWD, MES, NTRO, CWC department में अलग-अलग अपने अपने स्कोर के अकॉर्डिंग, अपनी अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग सेलेक्ट होते हैं। ठीक है, तो आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं SSC JE CPWD और SSC JE MES में क्या-क्या डिफरेंस है, Jobwork में क्या डिफरेंस है, promotion में क्या डिफरेंस है, salary में क्या डिफरेंस है, पर्क्स में क्या डिफरेंस है, ओवरऑल सारी चीजें हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग लेते हैं MES को। MES stands for Military Engineering Services. As the name suggest, military defence sector में ही आप लोगों को काम करना होता है। तीनों डिपार्टमेंट होते हैं, civil, mechanical and electrical. Engineer, सारी चीजें आपके साथ डिस्कस करता हूं। Being a civil engineer you need to work for two departments. या तो आप मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में जाते हैं या आप कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट में जाते हैं। कंस्ट्रक्शन की बात करूं तो आपको क्या-क्या कंस्ट्रक्ट करना होता है, आपको पोर्ट्स बनाने पड़ते हैं, आपको हार्बर्स बनाने पड़ते हैं, बिल्डिंग्स बनानी पड़ती है, मिलिट्री से जितना भी रिलेट होता है, आपको टेंट्स बनाने पड़ते हैं और आपको रोड बनानी पड़ती है। जितना भी मिलिट्री सेक्टर का कंस्ट्रक्शन का वर्क होता है आप लोगों को करना होता है। वही अगर मेंटेनेंस की बात करूं तो ऑब्वियसली इन सब की मेंटेनेंस भी आपके अंडर आती है। अगर आप इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग का जनरल काम होता है, जैसे मशीनरी से काम रिलेट करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी से काम रिलेट करेंगे, as the name suggest. Tanks होते हैं, टैंक की मेंटेनेंस मैकेनिकल इंजीनियर के अंडर काम आती है। लाइट का जितना इशू होता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के अंडर काम आता है। तो इनका जनरली जो काम होता है वो मेंटेनेंस का काम रहता है। वाटर की अवेलेबिलिटी करानी है तो मैकेनिकल मीन्स और इलेक्ट्रिकल मीन्स से हम लोग करा सकते हैं, तो वो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर का काम होता है। तो बेसिकली व्हीकल का काम होता है वो मैकेनिकल इंजीनियर के अंडर आता है, रहती है। तो ladies and gentleman, generally MES का जो पे ग्रेड है वो 4200 है और बेसिक पे 35600 के आसपास रहता है। इसमें आपके बहुत सारे अलाउंसेस ऐड होते हैं, जैसे डीए है तो डियरनेस अलाउंस नियरली 46% के आसपास आपका रहता है। वही हाउस रेंट अलाउंस की बात करें एचआरए, तो it depends on cities, like X city है, वाई सिटी है या जेड सिटी है। मैं आपको बता देता हूं, एक्स सिटी वो जिसकी पॉपुलेशन 50 लाख से ज्यादा है, वाई सिटी वो जिसकी पॉपुलेशन 5 लाख से 50 लाख के बीच में लाई करती है, और जेड सिटीज वो जिसकी पॉपुलेशन जो है वो 5 लाख से कम होती है। एक्स सिटीज में कुछ ही सिटीज हमारी आती हैं जनरली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई, ठाणे, पुणे, ये एक्स सिटीज में आते हैं। वाई सिटीज में बहुत बड़ी लिस्ट है, कुछ बता देता हूँ, सारी तो बोलना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर आगरा हो गया, अलीगढ़ हो गया, अमृतसर हो गया, आसनसोल हो गया, कैलिकट हो गया, बीकानेर हो गया, देहरादून हो गया, ऐसी छोटी छोटी सिटीज जिनकी पॉपुलेशन 50 लाख से कम है वो वाई कैटेगरी में आती है। और ऐसे गांव हो गए या कुछ ऐसी अर्बन सिटीज है जिनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है, वो सब हमारी जेड सिटीज कैटेगरी में आती है। तो it depends on X, Y and Z cities. तो house rent allowance X cities में नियरली 27% का रहता है ऑफ your basic पे।
वाई सिटीज में नियरली 18% और वही उसका वन थर्ड होता है 9%, वो जेड सिटीज में रहता है। फिर टीपीटी मिलता है आप लोगों को ट्रांसपोर्टेशन। तो ये ओवरऑल हमारा जो पे रहता है वो इस तरह से MES का रहता है। तो 55 से 60 के बीच इन हैंड आप लोगों की आई जाती है, ठीक है। फिर अलग से बहुत सारे पर्क्स मिलते हैं आप लोगों को, लगते हैं तो कैंटीन कार्ड मिलता है। कैंटीन कार्ड में आप लोगों को बहुत सारी facilities मिलती है, पूरा जीएसटी फ्री सामान होता है, मार्केट रेट से 50 से 60% ऑफ पे आप लोगों को सामान मिल ही जाता है, ठीक है। कैंटोनमेंट एरिया मिलता है आपको। कैंटोनमेंट एरिया का अपना बेनिफिट है, आप बाहर की दुनिया से, भीड़ भाड़ से अलग रहते हैं। कैंटोनमेंट एरिया में स्विमिंग पूल है, जिम है, प्लेग्राउंड है, तो आपको सारी facilities मिलती है। कैंटोनमेंट एरिया में आप लोगों का बाल काटने वाला, प्रेस करने वाला सब होता है, पैसे देने पड़ते हैं, फ्री का नहीं होता, लेकिन अवेलेबल रहता है। अगर आप सिनेमा के शौकीन हैं तो कैंटोनमेंट एरिया में आपको सिनेमा भी मिल जाता है। अकोमोडेशन आप लोगों को आर्मी की तरफ से दी जाती है। वही मेडिकल फैसिलिटी की बात करूं तो CGHS central government health scheme के तहत आपको मेडिकल फैसिलिटी मिलती है, ये Cpwd में आप लोगों को मिल जाती है। तो ये ओवरऑल आप लोगों के पर्क्स हैं। फिर अगर आप लोग सपोज अपने घर से रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट तक जाना चाहते हैं तो आपको आर्मी का ही एक बस मिलता है जिसको कॉन्वॉय कहते हैं, वो फैसिलिटी भी मिलती है, वो उसके कोई पैसे नहीं लगते। ये भी ठीक है भाई, बहुत काम आता है डेली लाइफ के अंदर। तो MES में ये पर्क्स आप लोगों को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर promotion की। तो देखो, सबसे पहले तो आप लोग जेई लगते हैं। अब जेई के बाद यहाँ पर आप लोगों का फिर जो promotion होता है वो जनरली 8 से 10 साल में होता है। 8 से 10 साल का promotion आपको एई पोस्ट की तरफ लेकर जाता है, लेकिन डिफेंस सेक्टर में MES में आप लोगों का एई नहीं कहते, वहां पर हम इसको कहते हैं AGE, assistant garrison engineer. तो फिर जब आप एई के बराबर होता है, वो एई के इक्विवेलेंट है, फिर जब आप एजीई पर पोस्ट होते हैं then आप लोग फिर 10 से 12 साल की वर्किंग के बाद जीई तक पोस्ट तक जाते हैं, garrison engineer. GE equivalent to executive engineer. Then garrison engineer promotes to CWE, CWE equivalent to superintending engineer, and then हम लोग सीई की तरफ जाते हैं, चीफ इंजीनियर। तो ये हमारा ओवरऑल promotion रहता है। लेकिन जेई जो है वो मैक्सिमम मैक्सिमम गैरिसन इंजीनियर तक प्रमोट हो सकता है, जनरली वो असिस्टेंट गैरिसन इंजीनियर तक ही प्रमोट होता है। ये चीज आप लोगों को ओवरऑल MES की सारी चीजें हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस करी। अब बात आती है transfer की। देखो जनरली जो transfer होता है, जेई की अगर मैं सेगमेंट की बात करता हूं तो जेई का सेगमेंट जो है वो कमांड वाइज पोस्टिंग पे transfer ही होगा। आपके MES के अंदर 5 कमांड है, eastern command, south western command, northern command, southern command, western command, ऐसे करके 5-6 कमांड है। तो अगर आप लोगों की सपोज नॉर्दर्न कमांड में पोस्टिंग है, नॉर्दर्न कमांड मतलब नॉर्दर्न रीजन, जैसे दिल्ली से ऊपर का जितना भी रीजन है वो नॉर्दर्न कमांड आ जाता है। तो आपकी अगर नॉर्दर्न कमांड में ज्वाइनिंग है तो आपका जो transfer होगा वो नॉर्दर्न कमांड में ही होगा। तो एक बात ये आपको ध्यान रखनी है, कमांड टू कमांड ही transfer होगा हमेशा।
अब जेई की बात करें तो जेई में ये जनरली कमांड टू कमांड है, लेकिन when you will be promoted to AGE assistant garrison engineer जब आप बन जाएँगे फिर आप ऑल इंडिया सर्विस पे आ जाते हो, फिर आपका ऑल इंडिया में ट्रांसफर होता रहता है। और वही अगर आप एग्जीक्यूटिव की तरफ भी जा रहे हैं तो भी ऑल इंडिया, उसके बाद के सारे जितने भी ट्रांसफर है वो ऑल इंडिया सर्विसेज में रहते हैं। जेई का जो ट्रांसफर रहता है वो जनरली आपका कमांड वाइज ट्रांसफर रहता है, ठीक है। अब इसमें क्या है ना, जनरली क्या होता है, तीन साल के टेन्योर बाद ट्रांसफर हो जाता है। आप तीन साल सर्विस करते हैं फिर आपका ट्रांसफर हो जाता है। वही आप एजीई और ईई की बात करें तो जनरली दो साल में हो जाता है, तीन साल में तो होना ही होता है, ठीक है। अब जैसे दो कंपेंसेट पोस्टिंग होती है, दो कंपेंसेट पोस्टिंग का मतलब आप अपने पूरे के पूरे सर्विस टेन्योर में दो कंपेंसेट पोस्टिंग आप अपनी मर्जी से रिक्वेस्ट करके उस पर्टिकुलर जगह पे पोस्टिंग करवा सकते हैं, ठीक है। एक होती है लास्ट लेग पोस्टिंग, उसमें भी क्या होता है, आप अपनी रिक्वेस्ट से उस पर्टिकुलर जगह पे promotion करा सकते हैं। तो तीन ऐसी पोस्टिंग आपको मिलती है जहाँ आप अपनी रिक्वेस्ट से अपनी जगह पर पोस्टेड रह सकते हैं। ओवरऑल ये कह सकते हो कि फैमिली के पास आप नौ साल तक तो अपनी सर्विस बिता सकते हो। <laughs> तो आप लोगों का SSC JE CPWD का क्या क्या वर्क रहता है? सबसे पहले तो भाई SSC JE CPWD का वर्क यही है कि हमारी जितने भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होती हैं, जैसे प्रेसिडेंट हाउस हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, पार्लियामेंट हो गया, आईआईटीज हो गए, एनआईटीज हो गए, ये सब Cpwd के अंडर आता है। No doubt CPWD considers as the best department, लेकिन अपनी अपनी पसंद होती है कि भाई बेस्ट आपके लिए क्या है। जैसे मुझे डिफेंस सेक्टर बहुत पसंद है क्योंकि उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस, डिसिप्लिन, उनका ऑरा, उनकी रेपुटेशन, उनका स्कोप मुझे ज्यादा नजर आता है, उनकी रॉयल्टी, उनका स्ट्रक्चर्ड बिहेवियर, ऑर्गेनाइज तरीके से लाइफ को स्पेंड करना और सीखना मुझे बहुत पसंद है। तो मैं Cpwd से ज्यादा प्रेफरेंस MES को देता हूँ, लेकिन अपनी अपनी सबकी पसंद है। जनरली इंडिया में Cpwd को बेस्ट डिपार्टमेंट माना जाता है, टॉप रैंकर्स यहाँ पर आते हैं। अब हम बात करते हैं, जैसे बिल्डिंग बनानी है, आपको ब्रिज बनाना है, आपको पार्लियामेंट हाउस बनाना है, आपको मॉन्यूमेंट में कुछ करना है, तो ये सब क्या है ना, इनका मेंटेनेंस और इनका कंस्ट्रक्शन Cpwd के अंडर आता है। CPWD stands for central public works department. State PWD भी होता है, वो स्टेट में ही रहता है। Cpwd पूरे ऑल ओवर इंडिया की बात हम करते हैं। जॉब लोकेशंस की बात करते हैं तो जॉब लोकेशन जनरली चार रीजन्स में रहती है, northern region, eastern region, western region, southern region. इसमें भी कमांड वाइज सिनेरियो रहता है। जैसे आपकी नॉर्दर्न रीजन में ज्वाइनिंग है तो आपका जो ट्रांसफर होगा वो नॉर्दर्न रीजन में ही होगा। नॉर्दर्न रीजन में कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं हमारी, जैसे दिल्ली हो गया, दिल्ली से ऊपर वाले सारे हैं, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हिमाचल, हरियाणा, यूपी, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उत्तराखंड, ये नॉर्दर्न रीजन की तरफ जाता है।
ईस्टर्न रीजन्स की तरफ जाएं तो हम लोग वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, सिक्किम, असम, नागालैंड, नागालैंड वो सब ईस्टर्न की तरफ आ जाता है। साउदर्न की तरफ पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, अंडमान निकोबार, ये सब साउदर्न की तरफ। वेस्टर्न की तरफ वेस्ट वाले रीजन्स हमारे जैसे गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, लक्षद्वीप हो गया, ये सब हमारे वेस्टर्न की तरफ आ जाते हैं। तो जॉब लोकेशंस हमारी चार रीजन्स के अकॉर्डिंग रहती है, पोस्टिंग भी हमारी रहती है। अब बात करते हैं प्रमोशंस की। सबसे पहले हम लोग जेई में सेलेक्ट होते हैं एसएससी के थ्रू। आठ से दस साल की वर्किंग के बाद, अच्छे रिकॉर्ड के बाद हम लोग असिस्टेंट इंजीनियर की तरफ ट्रांसफर हो जाते हैं। अगर मैं यूपीएससी आईईएस के थ्रू आता हूं तो मैं डायरेक्टली एई पे प्रमोट होता हूं, जेई नहीं लगता फिर। देन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर लगते हैं, देन सुपरिटेंडिंग इंजीनियर लगते हैं, देन चीफ इंजीनियर बन जाते हैं। इस promotion के रिगार्डिंग मैंने पहले भी एक लेक्चर लिया हुआ है, अगर आपको सारे डिपार्टमेंट्स की promotion लिस्ट चाहिए तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप देख लेना, आप लोगों को सबके promotion के बारे में सारा क्राइटेरिया पता लग जाएगा, ठीक है। फिर लगते हैं एडिशन डायरेक्टर जनरल, फिर एसजीजी, फिर डायरेक्टर जनरल हम लोग बन जाते हैं। लास्ट पोस्ट जो होती है वो होती है डायरेक्टर जनरल, इससे ऊपर कुछ नहीं है। अब बात करते हैं facilities की, तो देखो दोनों ही ग्रुप बी की जॉब है। अगर मैं MES की बात करूं तो वो नॉन गवर्नमेंट ग्रुप बी के अंडर आता है, SSC JE CPWD भी ग्रुप बी के अंडर ही जॉब में आता है, ठीक है। यहां पर बात करें तो आपको जो अकोमोडेशन मिलती है वो टाइप थ्री का घर मिलता है। टाइप थ्री में क्या होता है, दो बेडरूम होते हैं, एक लिविंग रूम होता है, किचन, बाकी जनरली जो facilities हैं वो सब रहती है, वाटर क्लोजेट्स रहता है। तो टाइप थ्री का घर मिलता है आप लोगों को। मेडिकल फैसिलिटी सीजीएचएस के अंडर मिलती है, जैसा MES में भी मिलती है वही, मतलब ओवरऑल इसका भी ठीक ठाक रहता है। अब salary की बात करते हैं तो salary क्या है, पैंतीस चार सौ जनरली आपका बेसिक पे है। डीएनएस अलाउंस मिलता है बयालीस परसेंट के आसपास, बयालीस या छियालीस इनके बीच में रहता है। टीपीटी मिल जाता है आप लोगों को, एचआरए मिलता है वही सिटीज के अकॉर्डिंग, एक्स सिटीज में सत्ताईस, वाई में अट्ठारह, जेड में नाइन। देन आप लोगों को।